नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदू के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज दिनांक 14 जुलाई 2023 है। आज हम तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे। फर्स्ट टॉपिक हमारा जीएसटी काउंसिल की जो पचासवीं मीटिंग हुई है उसके ऊपर उसके कुछ आउटकम आए हैं। Second topic Allahabad high court का एक जजमेंट है, उसके ऊपर राइटर ने बताया कि थोड़ा सा अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ये आप अपने जीएस पेपर टू से लिंक कर सकते हो और ये आपका जीएस पेपर थ्री से लिंक कर सकते हो। थर्ड टॉपिक बेसिकली साइंटिस्ट के freedom of the speech and expression से है। ये सेम आपके जीएस टू में और जीएस थ्री दोनों में इंपॉर्टेंट है। चलिए फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये जीएसटी काउंसिल की जो पचासवीं मीटिंग हुई, इसमें ऑल काफ़ी इशूज़ पे ऊपर डिस्कस किया, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो ऑनलाइन गेमिंग है, कैसिनोज है, इनके ऊपर जीएसटी ने 28 परसेंट टैक्स लगाया गया। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि ऑनलाइन गेमिंग बेसिकली इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है। ऑनलाइन गेमिंग आप देखो तो इंडस्ट्री काफ़ी बूम कर रही है। अगर इसको प्रमोट किया जाएगा तो यहाँ पे लिखते हैं इसके प्रोज क्या होंगे और कॉन्स क्या होंगे। तो प्रोज में सबसे पहले इससे बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक बेनिफिट होने वाले हैं, क्योंकि रेवेन्यू जनरेट होगा स्टेट का, उसके बाद में जॉब्स क्रिएट होंगी, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा ग्रो होगी और बेसिकली ग्लोबल इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो सकती है, क्योंकि ये बूमिंग इंडस्ट्री है। लोगों की स्किल्स, इसमें दो तरह की स्किल होते हैं, game of the skill and game of chance. तो लोगों की स्किल्स इंप्रूव होंगी, लोगों की नॉलेज इंप्रूव होगी। ऑल्दो कुछ फाइनेंशियल रिस्क इन्वॉल्व है इसमें, लेकिन फिर भी अर्निंग इनकम का एक सोर्स है ऑनलाइन गेमिंग। बट इसके उतने ही कॉन्स भी हैं। सबसे पहले देखो कि आप जो बच्चे आजकल ऑनलाइन गेमिंग जैसे रमीज और क्रिकेट के टीम्स वगैरह बना रहे हैं, तो उसके बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिपरक्यूशन आ रहे हैं। सबसे पहले तो ये क्राइम को प्रमोट कर सकता है, सुसाइड के केसेज, चाइल्ड अगर ज़्यादा देखेंगे तो उनकी आइज और हेल्थ डिटेरिएट हो सकती है। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि अभी तक इसके ऊपर कोई रेगुलेटरी फ्रेमवर्क नहीं है गवर्नमेंट का, तो ये कंसर्न्स है। ग्रीवांस रिड्रेसल नहीं है। फॉर एग्जांपल किसी के साथ में कोई इशूज़ होते हैं ऑनलाइन गेमिंग में तो उनको प्रॉपर प्रोटेक्शन नहीं है। और यूथ के फ्यूचर को बहुत ज़्यादा ये अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि मल्टीपल चीज़ें जैसे यहाँ पे हमने डिस्कस की, आइज़ का हो गया, उसके बाद स्लीप डिप्रिवेशन हो सकता है, फिर मेंटल ट्रोमा है, मेंटल सिकनेस हो सकती है। तो ये सारे कुछ इसके कोज एंड प्रोन्स हैं ऑनलाइन गेमिंग के। अब यहाँ आर्टिकल में डिस्कस करते हैं। बेसिकली ये कि जीएसटी काउंसिल ने जो ऑनलाइन गेम्स है, कजीनो है, हॉर्स ट्रेडिंग है, इनके ऊपर ट्वेंटी एट परसेंट लगाए थे। यहाँ पे काफ़ी इंडस्ट्रीज़ ने कुछ कंसर्न जाहिर किए हैं अपोजिशन ने कि ये तो ई गेमर्स के लिए एक टाइप का डेथ नेल हो गया और यहाँ पे इनकी जो फ्रीडम थी अपने आप में इकोनॉमी जनरेट करने का उसको कर्ब कर दिया गया। तो इसी के ऊपर ministry of electronics and IT एक रेगुलेशन और पॉलिसी बनाने वाली है कि ऑनलाइन गेमिंग को कैसे रेगुलेट किया जाए। कुछ स्टेट जैसे कि सिक्किम एंड गोवा, इनके लिए बेसिकली ये जैसे सिक्किम एंड गोवा, इनके लिए तो बहुत ज़्यादा टूरिज्म अट्रैक्ट करता है, स्पेशली कैसिनोज के लिए, हॉर्स ट्रेडिंग के लिए। तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने यही कहा कि जो बेसिकली इसेंशियल सर्विसेज हैं, इसेंशियल सर्विस में क्या आता है, फॉर एग्जांपल डेली ईटेबल्स हैं, कोई आपकी ड्रग से रिलेटेड चीज़ें हैं, उनके ऊपर टैक्स कम किया जाए, वो एक जेन्युइन केस है। बट ये जो है कैसीनो हो गया, हॉर्स ट्रेडिंग हो गया, ऑनलाइन गेमिंग हो गई, ये ऑब्वियसली रिच पीपल यूज करते हैं, तो उनको इनके साथ में कंपेयर नहीं किया जा सकता। और यहाँ पे बेसिकली बाकी जो इशू डिस्कस किए हैं, यहाँ पे बेसिकली उन्होंने ट्रिब्यूनल के ऊपर बात की है कि यहाँ पे अपने ट्रिब्यूनल सेट किए जाएँगे ताकि जो भी इशूज रिलेटेड होंगे जीएसटी से उनको हल किया जाए। यहाँ पे स्टेट्स की डिमांड है कम से कम फिफ्टी ट्रिब्यूनल बेंचेज सेट किए जाएँ ताकि जीएसटी से रिलेटेड बाकी जो भी समाधान करना हो जल्दी से जल्दी हो सके। एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे डिस्कशन था कि ड्रग्स जो भी इंपोर्ट किए जाते हैं कैंसर और रेयर डिजीज़ के लिए, उनके ऊपर टैक्स से एग्जेम्प्ट कर दिया। तो राइटर यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि ये डिसीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट था और ये बहुत पहले आना चाहिए। जैसे कि आप एग्जांपल देख सकते हो, जो पर्सनल व्हीकल इनके ऊपर जो टैक्स वाली बात की थी ताकि इसको डिस्करेज किया जाए क्योंकि एनवायरनमेंट पोल्यूशन अल्टीमेटली सोसाइटी को हार्म कर रहा है। तो कुछ एक डिसीजन यहाँ पे बहुत अच्छे थे और कुछ एक बहुत पहले लेने की ज़रूरत थी। यही इस टॉपिक में डिस्कशन था। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। Next article basically Allahabad court के एक कॉन्स्टिट्यूशनल जजमेंट पे है। इसका कॉन्टेक्स्ट ये था कि एक नॉर्मल पिटीशन डाली थी एक, जिसमें मुस्लिम मैन और the Hindu women Kiran Raut versus state of Uttar Pradesh, इन्होंने पिटीशन डाली थी कि ये इनकी एज कंसिडरेबल एज है तीस साल और साथ में रह रहे हैं, बट इनके डिफरेंट रिलीजन और इंटरफेथ लिव इन रिलेशनशिप के कारण इन्होंने प्रोटेक्शन मांगी थी क्योंकि इनको हैरेसमेंट किया जा रहा था, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इसको डिक्लाइन कर दिया, इन्होंने जो पिटीशन डाली थी उसको मना कर दिया। तो बेसिकली यही है कि जजमेंट में कि सुप्रीम कोर्ट ने लिव इन रिलेशनशिप को एक एग्रीमेंट दिया हुआ है कि उसके जजमेंट में बोला है कि आप लिव इन रिलेशनशिप रह सकते हो, and right to marry is a part of fundamental right, article twenty one right to life and liberty. तो इसी टॉपिक पे राइटर कोर्ट को क्रिटिसाइज कर रहा है कि हाई कोर्ट ने बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को ज़्यादा फोकस नहीं किया बट सोशल मोरालिटी फोकस कर दिया। तो पहले जानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी होती क्या है। बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी मतलब होता है कि upholding the rule of law, जो रूल ऑफ लॉ है उसको अपहोल्ड करना, कॉन्स्टिट्यूशन के स्पिरिट को फॉलो करना और खुद के और औरों के अधिकारों की रिस्पेक्ट करना। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी में बेसिकली ये होता है कि अगर आपके जो मोरल और बिलीफ हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन से अलग हों तो भी आपको कॉन्स्टिट्यूशन की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, रेदर देन अपने पर्सनल बिलीफ को उसके ऊपर लाने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए। बेसिकली हाई कोर्ट का जो जजमेंट था उसमें बेसिकली यही था कि सबसे पहले तो इसने कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी की वजह सोशल मोरालिटी पर ज़्यादा फोकस कर दिया कि जो सोशल नॉर्म्स हैं, फॉर एग्जांपल अपनी इंडियन सोसाइटी में अभी भी लिव इन रिलेशनशिप को टैबू माना जाता है, तो उसने उस पर फोकस किया। दूसरा इन्होंने क्या किया कि कोर्ट ने जो सुप्रीम कोर्ट ने प्रीवियस जजमेंट दिए हैं जिसमें राइट टू लाइफ, लिबर्टी और राइट टू मैरी को एक फंडामेंटल राइट माना, उससे थोड़े से डिविएशन हो गया। और थर्ड ये कह रहा है कि हाई कोर्ट ने बहुत ज़्यादा पर्सनल लॉज को रेफरेंस दे दिया। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिए जाते हैं कि हाई कोर्ट ने रेफरेंस दिया सीआरपीसी का। सीआरपीसी में जो सेक्शन 125 वहाँ पे एक क्लोज दिया हुआ है कि जब भी डिवोर्स होता है मैन और वीमेन के बीच में तो मेंटेनेंस दी जाएगी वाइफ को। यहाँ पे लिखा वाइफ, न कि वीमेन को। तो लिव इन रिलेशनशिप में तो इनकी लीगल अभी शादी हुई नहीं है तो वहाँ पे वीमेन हुई बट वाइफ्स नहीं हुई। सेकंड उन्होंने एक और दूसरे लॉ के बारे में बताया कि जो मुस्लिम लॉ है वहाँ भी बेसिकली जो सेक्सुअल लस्टफुल है, टीचिंग, टचिंग, किसिंग और एक देखना, ये हराम माना जाता है इस्लाम में। तो उन्होंने बेसिकली जो सीआरपीसी और मुस्लिम लॉज को कोट किया rather than the constitution morality. तो यहाँ पे राइटर कहना चाह रहा है कि ये तो इंक्लिनेशन है काफ़ी ऑर्थोडॉक्स, मतलब पुराने रूढ़िवाद चीज़ों को फॉलो किया गया। तो हाई कोर्ट को बेसिकली ये सोचना चाहिए था मैरिज एक कंडीशन नहीं है जो कॉन्स्टिट्यूशन उसको प्रोटेक्शन देगा, क्योंकि ये अपने आप में ही एक इंडिविजुअल की लिबर्टी है, इंडिविजुअल की ऑटोनॉमी है। और रिट जुरिडिक्शन में भी साफ लिखा है, कल परसों हमने डिस्कस किया था ना कि पांच रिट जुरिडिक्शन होती है जिसमें से हैबियस कॉर्पस है, मंडामस है, सर्स्यूररी प्रोहिबिशन, तो वो एक रिट जुरिडिक्शन का पार्ट है ये भी। तो कोर्ट को इन चीज़ों को ध्यान से देखना चाहिए। और सोशल जो ऑर्थोडॉक्सी है, रिलीजियस रिवाइवलिज्म है, यहाँ पे उन्होंने फोकस कर दिया कि रिलीजियस को ज़्यादा प्रोटेक्शन दे दी और सोशल नॉर्म्स जो फॉलो किए जाते हैं जैसे मैरिज है, रिचुअल्स है कि इंटरफेथ नहीं करना, ये करना, उन चीज़ों में ज़्यादा फोकस कर दिया रेदर देन जो फंडामेंटल राइट्स पे सुप्रीम कोर्ट ने फोकस किया है। और सुप्रीम कोर्ट के जो डिसीजन होते हैं आर्टिकल 141 के हिसाब से होता है कि सुप्रीम कोर्ट जो भी डिसीजन देता है वो बाइंडिंग होते हैं सभी कोर्ट पे। तो इसका प्रेसिडेंट भी हाई कोर्ट ने ठीक से नहीं लिया कि सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ इतना कहा था, क्योंकि यहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला कि जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था उसने ये नहीं कहा कि मैरिज इस तरह से होंगी तो ही प्रोटेक्ट किया जाए, हालांकि ये नॉर्मल मैरिज इंटरफेथ, लेकिन फिर भी थोड़ा सा डिविएशन ले लिया। अब सुप्रीम कोर्ट के कुछ बहुत ही अच्छे जजमेंट थे, आप एग्जांपल देख सकते हो, जैसे कि अडल्ट्री एक लॉ था सेक्शन 497 में, इसको सुप्रीम कोर्ट ने एक नॉर्मल सिविल ऑफेंस है, पहले इसको क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता है लेकिन इसको सिविल ऑफेंस में कन्वर्ट कर दिया। एक और केस है नवतेज सिंह जौहर, जिसमें 377 जो कि होमोसेक्सुअलिटी से रिलेटेड था, सुप्रीम कोर्ट ने इसको भी स्टक डाउन किया। तो बेसिकली राइटर ये कह रहा था कि पर्सनल लिबर्टी को अपहोल्ड करने की ज़रूरत है और कोर्ट ने जो डायरेक्शन दी है कि इंडिविजुअल की मैरिज है वो एक राइट टू लाइफ है, राइट टू लिबर्टी है, उसको राइट टू ऑटोनॉमी है, उनको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट में ये पिटीशन डाल दी गई, सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद की जा सकती है कि ये इसको अपहोल्ड करे और कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को इंश्योर करे। ये था इस टॉपिक के बारे में डिस्कशन। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक बेसिकली साइंटिस्ट के ऊपर है कि साइंटिस्ट को भी freedom of the speech and expression पूरी तरह होनी चाहिए। कॉन्टेक्स्ट ये है कि थोड़े दिन पहले लगभग 500 साइंटिस्ट जो कि Indian Institute of the Science, उन्होंने एक नॉर्मल एप्लीकेशन डाली थी कि उनको भी freedom of speech and expression होनी चाहिए। और स्पेशली जो मुद्दा चल रहा था अनलॉफुल एक्टिविटीज़।
and prevention act यूपा जो है, उसके ऊपर ये कह रहे थे कि इनको भी डिस्कशन की पूरी फ्रीडम होनी चाहिए, लेकिन जो डायरेक्टर है, डायरेक्टर ने इनको शो कोज नोटिस दे दिया कि आप वायलेशन कर रहे हो सिविल सर्विस रूल के और आपको नहीं बोलना चाहिए। अब इसमें टॉपिक यही बनता है कि क्या साइंस को सोशल इशूज से सेपरेट किया जाना चाहिए या फिर उनको इंटरमिंगल या मतलब एक साथ इंटीग्रेटेड होना चाहिए। बेसिकली जो साइंटिफिक रिसर्च होते हैं ये सोसाइटी के ही पार्ट होते हैं, क्योंकि साइंटिस्ट कहीं आसमान से नहीं आते, सोसाइटी से ग्रो होते हैं और जितने भी रिसर्च होते हैं वो हमेशा सोसाइटी से लिंक होते हैं, क्योंकि उनको सोशल डिस्कशन पर पार्टिसिपेट करने का पूरा अधिकार है कि जो भी रिसर्च होते हैं उनको इंस्टीट्यूशन में जो फैसिलिटी दी जाती है वो बेसिकली क्रिटिकल इंक्वायरी के लिए दी जाती है कि जो social issue prevailing, for example poverty पे है, फॉर एग्जांपल क्लाइमेट चेंज पे है, एनर्जी पे, इन मुद्दों पे अगर डिस्कस नहीं करेंगे तो वो बेस्ट रिसर्च नहीं कर पाएंगे। और ये उनकी एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि सोसाइटी को एजुकेट करें और पब्लिक इंटरेस्ट वाली चीज़ों पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन करें ताकि जस्टिस इंश्योर किया जाए सोसाइटी में। और साइंस के काफ़ी लिंक हैं। दूसरी तरफ ये बोला जाता है कि साइंटिस्ट को इन चीज़ों में नहीं पढ़ना चाहिए, काफ़ी नैरो व्यू है। नैरो व्यू बेसिकली कहता, कहता है कि साइंटिस्ट को अपने सिर्फ साइंस और रिसर्च पे रेस्ट्रिक्ट होना चाहिए रेदर देन सोशल इशूज़ पे। लेकिन ये बहुत ही मुश्किल है कि साइंस और सोसाइटी को सेपरेट और एक सिलोज में देखा जाए, क्योंकि साइंस और सोसाइटी एक दूसरे से बुरी तरह जुड़े हुए हैं। यहाँ पे कुछ एग्जांपल देता है writer, for example climate change पे डिस्कशन करना है तो इस पे रिसर्च करोगे तो नॉर्मली आप ये पाओगे ग्लोबल वार्मिंग किस वजह से हो रही है, कौन कौन सी गैसेज के कारण हो रही है। बट ये एक जियोपॉलिटिकल, डोमेस्टिक और काफ़ी इशू है, जैसे क्लाइमेट चेंज पे हमने U N F C C के ऊपर डिस्कस किया है, उसके बाद क्योटो प्रोटोकॉल आते हैं। तो ये जितने भी हैं ट्रीटी और इनका, इनका आउटकम बेसिकली यही है कि ये डेवलप और डेवलपिंग कंट्री में एक टसल क्रिएट कर दिया कि किसके ऊपर एक हिस्टोरिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए, कौन इसके लिए ज़्यादा कल्प्रिट है, अभी क्या स्टेप लेने की ज़रूरत है। तो ऑब्वियसली ये एक साइंटिफिक है लेकिन ये सोशल इशू बन गया, तो यहाँ पे इसको डिस्कशन की ज़रूरत है। सेकंड बेसिकली यहाँ पे एग्जांपल दिया कि जो एनर्जी पॉलिसी है कि सोसाइटी में एनर्जी पॉलिसी कैसे हो, तो एनर्जी पॉलिसी भी रिसर्च करें कि कौन से एनर्जी इंटेंसिव इक्विपमेंट होने चाहिए, क्या बेटर टाइप की सोलर एनर्जी यूज़ होनी चाहिए। ऑल्दो साइंटिफिक रिसर्च है लेकिन ये डे टू डे लाइफ को इम्पैक्ट कर रही है, तो यहाँ पे भी डिस्कशन करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एग्जांपल दिया जाता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑल्दो हमारे लाइफ के हर स्ट्रीम में घुस गई, हेल्थ में, एजुकेशन में, मेडिसिन में, हमारे एग्रीकल्चर में, बट इसके कुछ एथिकल इशूज़ भी आते हैं। तो क्या एथिकल इशूज़ पे साइंटिस्ट को डिस्कस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? बेसिकली इंडिया का एक बहुत ही रिच ट्रेडिशन है कि ये कोई नया नहीं है कि साइंटिस्ट हमारे सोशल इशूज़ में इंगेज हो रहे हैं, क्योंकि इससे पहले कुछ पुराने काफ़ी फेमस साइंटिस्ट जैसे मेघनाथ शाह, कोसाम्बी, इन्होंने अच्छे अच्छे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कस किया। और केरला का जो सथारा साहित्य परिषद है, उन्होंने तो एक स्लोगन भी दिया था साइंस फॉर सोशल रिवोल्यूशन की साइंस जो है सोसाइटी में रिवोल्यूशन या बदलाव लाने के लिए होती है, इसलिए हमेशा साइंस और सोसाइटी को एक इंटीग्रेटेड अप्रोच लेनी चाहिए। तो यहाँ पे बेसिकली वही है कि जो साइंटिफिक एडमिनिस्ट्रेशन है, कई बार वो जितने भी उनके हेड हैं, जैसे डायरेक्टर ने इनको शो कॉज नोटिस दिया, वो पॉलिटिकल इश्यूज़ पे डिस्कस नहीं करना चाहते। हो सकता है कि उनकी विचारधारा जो करंट गवर्नमेंट है उसके फेवर में हो या साइंटिस्ट की उसके अगेंस्ट में जाए, तो वो उस चीज़ को एक टॉपिक नहीं बनाना चाह रहे। बट बेसिकली वही कहना चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के भी जजमेंट है, जैसे त्रिपुरा हाई कोर्ट का जजमेंट था कि जो सिटीजनशिप का है, right to free speech and expression एक फंडामेंटल राइट है और साइंस को भी, साइंटिस्ट को भी इक्वली अप्लीकेबल है। यहाँ पे डायरेक्टर ने कोट किया था कि जो सेंट्रल सिविल सर्विस रूल है ये प्रोहिबिट करता है कि साइंटिस्ट गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, लेकिन इसी में इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट था कि इसमें साइंटिस्ट को इंक्लूड नहीं किया गया है क्योंकि ये ब्यूरोक्रेसी के लिए था, इसमें साइंटिस्ट का नहीं है, वो इस पर डिस्कशन कर सकते हैं। तो फाइनल कंक्लूजन ये निकलता है कि जो सेंसरशिप है freedom of speech and expression पे वो एक लिमिट होनी चाहिए, और साइंस अगर डिस्कस करेगी सोशल इशू पे तो उसका आउटकम और अच्छा आएगा, क्योंकि साइंटिफिक रिसर्च का सोसाइटी के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। तो ये आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो, क्या साइंटिस्ट को सोशल इश्यूज पे डिस्कस करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं और क्या वे फॉरवर्ड होगा। और बहुत ही ज़्यादा बैलेंस करने की ज़रूरत है कि साइंटिस्ट को पूरी फ्रीडम हो डिस्कस करने की, एज वेल एज सोसाइटी के इश्यूज हैं उनको अच्छी तरह रिसर्च करें। तो ये था हमारा आज का discussion. Thank you, thank you for watching.